हे वाईटीपीएस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों, कई दिनों से मेरे चैनल पर एक व्यूवर ये डिमांड कर रहा था कि मुझको Igloo Stay Manali का एक डिटेल्ड पैकेज वीडियो बना करके दीजिए। तो मैंने इसके ऊपर बहुत ज्यादा research करी, लगभग वन वीक तक research करी, पता लगाया कि Manali के अंदर Igloo Stay कौन सी कंपनी इस सर्विस को प्रोवाइड करती है। फिर उस कंपनी का पता लगा करके मैंने पर्सनली उस कंपनी के ऑनर से व्हाट्सएप पे बात करी और बात करके पूरी डिटेल का पता लगाया और डिटेल का पता लगाने के बाद मैं ये वीडियो आपके सामने लेकर के आया हूं। और यकीन मानिए दोस्तों, इस जब डिटेल को मैंने अपने व्हाट्सएप पर देखा ओपन करके, तो मेरे दांतों तले उंगलियां दबी की दबी रह गईं। दोस्तों, ये एक ऐसा Igloo Stay है जो केवल एक ही है भारत के अंदर, किसी भी जगह पर ये Igloo Stay इंडिया में अवेलेबल नहीं है और ना ही केवल इंडिया में बल्कि वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत ही कम ऐसी जगह हैं जहां पर Igloo Stay इस लेवल का प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। और हाँ दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT channel जो अभी आप देख रहे हैं इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लो, नीचे रेड बटन आ रहा है, क्लिक करके सब्सक्राइब करो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना और अगर किसी को ये Igloo Stay करना है तो उसको तुरंत वीडियो ये शेयर कर दो। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं igloo stay in Manali by Keylinga Himalayan adventure company. दोस्तों, इस कंपनी के को ऑनर हैं मिस्टर Vikas Kumar और तोशी दर्जीस। इनके ब्रेन और एफर्ट ने मिलकर के इस एडवेंचर कैंप को बिल्ड किया है और ये केवल एक ही Igloo Stay है पूरे इंडिया के अंदर जो आपको Manali के अंदर मिलता है। दोस्तों, इसको पूरे वर्ल्ड के बड़े-बड़े ऑनलाइन पब्लिकेशंस के साथ-साथ इंडिया के बड़े-बड़े पब्लिकेशंस हाउसेस ने कवर किया है। इसमें से मैं कुछ आपको नाम बताना चाहता हूं, जैसे आपका है Red Bull, Lonely Planet, Nas Travellers, Indian Express, India Today, ऐसे बहुत सारे अदर पब्लिकेशंस हैं, यूट्यूबर्स हैं वर्ल्ड के बड़े-बड़े जो इस कैंप स्टे को कवर कर चुके हैं और इसकी तारीफ करते हुए नहीं थकते हैं। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के सामने Igloo Stay in Manali का मैं लेकर के आ गया हूं। आगे आप मेरे लैपटॉप की स्क्रीन में चलेंगे और पूरा डिटेल्ड मैं आपको बताने वाला हूं इस पैकेज का डिस्क्रिप्शन, कितनी कैटेगरी है इस पैकेज के अंदर, बहुत ही कम कॉस्ट के अंदर ये आपको पैकेज प्रोवाइड किया जाता है।
और यकीन मानिए इतना ज्यादा एडवेंचरस है कि मैंने जब इसको, इस कंटेंट को रीड किया तो मैं अपने आप को रोक नहीं पाया। मैंने खुद अपनी एक बुकिंग करवा ली है जनवरी के अंदर। और हाँ दोस्तों, मैं ये जरूर चीज ऐड करना चाहूंगा इस वीडियो में कि ये जो कैंप है ये आपको लिमिटेड ड्यूरेशन के लिए मिलता है पूरे ईयर के अंदर। ये केवल आपको मिलता है जनवरी मिड से लेकर के और मार्च के मिड तक, केवल इतना ही टाइम है। लगभग आपको 20 दिन पहले इस कैंप को बुक करना पड़ता है। इस कैंप की बुकिंग के लिए मैं आपको नंबर्स जो हैं वो वीडियो के टाइटल में भी प्रोवाइड कर रहा हूं पर, और इसके साथ साथ जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है उसमें भी इस कैंप स्टे को बुक करने के लिए आप कॉन्टैक्ट नंबर्स आपको वहां पर दे दिए जाएंगे। सारी आपको जो है वो एड्रेस कॉन्टैक्ट नंबर इस वीडियो में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो अगर आप भी Igloo स्टे करना चाहते हैं, once in a life time experience करना चाहते हैं, तो आप Igloo स्टे होकर के आइए। और मैं आपको एक चीज और बताता हूं कि ये जो Igloo स्टे है ये पड़ता है Manali के अंदर सेथान विलेज में, जो Manali के मॉल रोड से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर है। और इसके लिए एक से डेढ़ घंटे की ड्राइव होती है। फोर बाई फोर की कार यानी कि जिप्सी के अंदर आपको ले जाया जाता है। जिप्सी में चार लोग आराम से कंफर्टेबली बैठ करके ले जाए जाते हैं। और वहां पर जब आप कैंप स्टे पर पहुंचते हैं तो वहां से फिर 200 मीटर की नीचे की ओर आपकी जो है वो वॉकिंग होती है। वॉक करने के लिए आपको अच्छे खासे गम बूट्स की रिक्वायरमेंट होती है जो आपको इस पैकेज में प्रोवाइड किए जाएंगे। जो एक कैटेगरी है उस पैकेज की, तो आप उस कैटेगरी को ले लीजिएगा जिसमें आपको ड्रेस के साथ साथ गम बूट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे और सारी फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो देर ना करिए, चलिए चलते हैं मेरे साथ अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और जान लेते हैं इस Igloo स्टे की डिटेल पूरी तरीके से। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। चलिए दोस्तों।
तो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं YTBHARAT channel और मैं YTBHARAT channel पर पहली बार लेकर के आ गया हूं इंडियन Igloo स्टेट का डिटेल्ड पैकेज का वीडियो। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो इंफॉर्मेशन है वो मुझे प्रोवाइड की है igloo stay in Manali by Keylinga Himalayan adventure camp के द्वारा। तो जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है वो कैंप के थ्रू ही प्रोवाइड की गई है और उनकी परमिशन से ही मैं इस वीडियो को बना करके आपके सामने लेकर के आया हूं। आइए दो, दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस बहुत ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो को। चलिए दोस्तों, ये आपको कैंप की एक फुटेज दिख रही है, लाइव प्लेस की Igloo यस प्लीज। ये कुछ कैंप के मेंबर्स हैं।
और इस तरह का आपका Igloo का स्ट्रक्चर होता है और इतना सॉलिड स्ट्रक्चर होता है कि अगर इस पर 10 लोग भी आप खड़े कर दें तो ये नहीं टूटेगा, इसलिए बहुत सेफ होता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो टेम्परेचर आपका इस स्टे से, Igloo स्टे से बाहर होता है, उससे कम से कम 10 डिग्री ये अंदर की ओर गर्म होता है। तो अंदर जब आप इसके अंदर जाएंगे तो आपको ये वैसा ही लगेगा जैसा आपका दिल्ली के जनवरी के अंदर टेम्परेचर होता है, लगभग उससे थोड़ा सा आपको कोल्डर आपको महसूस होगा, नहीं तो स्टे में किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। आइए स्ट्रक्चर देखने के बाद a seasonal limited period edition H T T P W W W Keylinga dot com पर आप पूरी डिटेल ले सकते हैं। ये इनका लोगो है, Keylinga Himalayan Adventure इस कंपनी का नेम है। आइए इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं और इंट्रोडक्शन में साथ साथ आप राइट हैंड पर देख रहे हैं कि इसको किस किस ऑनलाइन मीडिया हाउसेस ने कवर किया है। Times of India, India Today, Scoop Hoop, Zee News, Tribune, the Tribune, India Today, National Geographic Travellers, India Times. So there are so many so many international और इंडिया जो हमारे गुड कंटेंट प्रोवाइडर हैं, मीडिया एजेंसीज हैं, उन्होंने इस Travel एजेंसीज को कवर किया हुआ है और ये Igloo Stay कैंप को वो पहले से ही कवर कर चुके हैं। लेकिन आज YTBHARAT channel पर पहली बार इसके पैकेज का डिटेल वीडियो लेकर के आया गया है, तो पूरी तरह से इस वीडियो को देखिएगा शुरुआत से लेकर के अंत तक। अगर आप इस one in a life time opportunity को अवेल करना चाहते हैं तो इस वीडियो पर लास्ट तक आप बने रहिए, आपको पूरी इंफॉर्मेशन डिटेल में प्रोवाइड की जाने वाली है। Keylinga Himalayan Adventure is a leading outdoor adventure travel outfit based in Manali, duly affiliated with the government of Himachal Pradesh. Keylinga Adventure Himalayan Adventure company जो आउटडोर एडवेंचर Travel के आउटफुट को प्रोवाइड करती है Manali में, वो गवर्नमेंट ऑफ Himachal Pradesh से एफिलिएटेड है। Apart from providing round the years adventure activity sports, we are proud to have pioneered the igloo concept. मतलब जो पूरे साल ये एडवेंचर एक्टिविटी के साथ साथ जिसमें ये स्पेशलिस्ट हैं, igloo concept sports activity and the igloo concept, इसमें जो फेमस हैं, इसको आपके सामने पेश करने में ये बहुत अपने आप को प्राउड फील कर रहे हैं। Only one of its kind in India, ये केवल अपने आप में ही भारत में एक ही है, which is the turning out to be a huge hit amongst enthusiasts. It is setting a new milestone in winter tourism in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में इसने नए माइलस्टोन को रखा है। Combination of brain and hard work of local lads Vikas Kumar और तोशी दर्जी, के ब्रेन और हार्ड वर्क का ये एक बेहतरीन नमूना है जो Igloo कंसेप्ट आपको इनवाइट करता है रेव व्यूज के लिए and have been featured in major online publications में इसको फीचर्ड किया गया है। ये देखिए Igloo Stay के बाहर ये एक फैमिली है, वन टू थ्री फोर फाइव, लगभग फाइव Igloo Stay आपकी स्क्रीन में दिख रहे हैं। कितना सुंदर है, यहाँ पे स्कीइंग बोर्ड यहाँ पे रखा हुआ है, स्कीइंग भी कर सकते हैं इस एक्टिविटी के साथ साथ। Some of the major publications, Lonely Planet, Condé Nast Traveller, Red Bull, Carry Pao, Indian Express, Financial Express, Scoop Hoop, Indian Times, Hindustan Times, India Today, ये सब इनके वीडियो के पब्लिकेशंस हैं जो आप देख रहे हैं। इनकी हेडिंग्स के थ्रू आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं, इन वीडियोस को वॉच कर सकते हैं और एक्सपीरियंस, लाइव एक्सपीरियंस कर सकते हैं इन वीडियो में। आपको अवर Igloo Package जो सबसे मेन अट्रैक्शन है इस वीडियो का, आपको मैं बताने जा रहा हूं। सबसे पहली ए कैटेगरी में आप देखेंगे, ए कैटेगरी में है two night three days igloo plus hotel का stay, seven six double nine per head. Itinerary है डे वन में आपको arrival at hotel Keylinga Inn, pickup from Manali bus stand से आपको लेकर के होटल किलिंगा इन लेकर के जाया जाएगा। बस स्टैंड लंच आपको करवाया जाएगा, साइट सीइंग करवाया जाएगा, डिनर करवाया जाएगा एंड स्टे इन होटल आप तब करेंगे। उसके बाद drive to the igloo camp site, day two पर आप ड्राइव करेंगे कैंप साइट के लिए। उससे पहले आप ब्रेकफास्ट करेंगे, एंजॉय करेंगे स्कीइंग को, ट्यूब स्लाइडिंग को, मेजर मेक igloo and enjoy करेंगे डिनर को, म्यूजिक बॉनफायर को। ये आप सब डे टू में करेंगे। जब आप कैंप के पास पहुंच जाएंगे, Igloo के पास पहुंच जाएंगे तो आपको वहां पर ब्रेकफास्ट यहीं से मिल जाएगा आपको। उसके बाद आप स्कीइंग करेंगे, वहां पर जाके ट्यूब स्लाइडिंग करेंगे, Igloo बनाएंगे, डिनर एंजॉय करेंगे, बोन फायर एंजॉय करेंगे। उसके बाद थर्ड डे है, जब आप Igloo से वेकअप करेंगे तो आपको स्नो व्यू देखने को मिलेगा, वहां पर आप ब्रेकफास्ट को एंजॉय करेंगे और वापस आपको होटल पहुंचा दिया जाएगा। होटल किलिंगा जो आपका लगभग चार किलोमीटर है आपका माल रोड से। उसके बाद आप फ्रेश अप होंगे और आपको Manali बस स्टैंड वापस आपको ड्रॉप कर दिया जाएगा। तो ये है जो आपका फर्स्ट पैकेज की कैटेगरी है सेवन सिक्स डबल नाइन पर हेड, इसके बारे में मैंने आपको बताया। उसके बाद जो सेकंड आपकी जो है, जो सबसे ज़्यादा फेमस है, वो है वन नाइट टू डेज का Igloo Stay. डे वन पर आप रिपोर्ट एट होटल किलिंगा आप पहुंचेंगे सुबह नौ बजे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन कराएंगे, snow dress proceed, snow dress आपको दी जाएगी। उसके बाद आप Igloo साइट के लिए प्रोसीड करेंगे, आपको ले जाया जाएगा एक फोर बाई फोर की कैब में, जो मैंने आपको बताया जिप्सी होती है, उसमें आप पहुंच करके वहां पर एंजॉय करेंगे स्कीइंग, ट्यूब स्लाइडिंग, Igloo बनाएंगे, स्नोमैन का एंजॉय करेंगे और डिनर करेंगे। रात को म्यूजिक और बॉनफायर के साथ का आपका स्टे होगा Igloo में। नेक्स्ट डे जब आप उठेंगे वेकअप, तो स्नो को एंजॉय करेंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे और आपको ड्राइव बैक ले जाया जाएगा होटल पर। उसके बाद आप फ्रेश अप होंगे और आप Manali बस स्टैंड वापस आपको ड्रॉप कर दिया जाएगा। तो four five four double nine में ये बेस्ट बेस्ट एक्टिविटी है जो सबसे ज़्यादा लोग प्रीफर्ड करते हैं।
जो नेक्स्ट और थर्ड है चीप, उसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। डे एक्टिविटी है केवल, ये आपको स्टे नहीं मिलेगा, सेल्फी आप खिंचवा सकते हैं Igloo के साथ। ये एक्टिविटी है वन फोर डबल नाइन की पर हेड, इसमें आपकी डे एक्टिविटी है। रिपोर्ट एट होटल Keylinga आप जाइए आठ तीस पर, रजिस्ट्रेशन कराइए स्नो ड्रेस के साथ, गियर्स के साथ, प्रोसीड करिए Igloo Camp साइट के लिए और सुबह साढ़े नौ बजे ड्राइव पहुंच जाएंगे आप Igloo Camp पर। एंजॉय करिए activities like skiing, tube sliding, making snowman और Igloo एंजॉय आप करिए Igloo साइट पर। साढ़े तीन बजे आपको ड्राइव बैक पहुंचा दिया जाएगा बेस कैंप पर। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर बताया गया है कि मिनिमम फोर पैक्स की रिक्वायरमेंट है अगर आप डे एक्टिविटी करना चाहते हैं तो। इसके बाद नेक्स्ट आपको बताया जा रहा है, पूरी गाइड किया जा रहा है। For guide instruction on skiing and snowboarding, extra charges will apply for booking. Inform us in advance. All activities are subject to weather conditions. अगर आप ये कोई भी एक्टिविटी करना चाहते हैं तो आपको पहले से इन्फॉर्म करना पड़ेगा और ये वेदर की कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपको एडवेंचर एक्टिविटी करने को मिलेगी कि नहीं मिलेगी। Early advance booking are highly recommended की जाती हैं। Once the winter gives you way to the shiny shimmers, igloo tend to perish. एक बार जब शाइनी एकदम शिमर हो जाता है, विंटर आ जाती है, खास करके जनवरी के मिड में, और ये कैंप स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद ये मार्च के मिड तक चलता है। उसके साथ साथ ये जो एक्सपीरियंस होता है ये यूनिक होता है एंड लाइफ टाइम एक्सपीरियंस होता है जो केवल ज़िंदगी में आप एक ही बार कर सकते हैं। इंक्लूजन के बारे में बताते हैं, इस पैकेज में क्या-क्या इंक्लूडेड है। वन नाइट का होटल है स्टे डबल शेयरिंग बेसिस पर, जिसमें ब्रेकफास्ट डिनर है। वन नाइट अकोमोडेशन है Igloo में डबल शेयरिंग बेसिस पर, जिसमें आपको वार्म फेदर स्लीपिंग बैग्स मिलेगा। One with one extra fleece will be provided with thick foam mattress and hot water bottle आपको दी जाएंगी। इसके साथ साथ मैं कुछ एडिशनल चीज़ भी दे देता बता देता हूँ आपको क्या क्या दिया जाएगा। आपको एक टॉर्च लाइट टाइप की इसके अंदर प्रोवाइड किया जाएगा, हॉट वाटर बॉटल तो मैंने आपको बताई दी। इसके साथ साथ आपको वहाँ पर सारा मैट्रेस अच्छा खासा प्रोवाइड किया जाएगा, जो शिप के जो फर्श हैं वो उसके ऊपर होते हैं। और सबसे नीचे बेडशीट की आपकी एक पॉलीथीन की पूरी शीट डली होती है। तो ठंड लगने का जो वो चांसेस हैं वो बहुत कम होते हैं। अंदर का टेम्परेचर नॉर्मल ही होता है और नाइट में जो है वो अच्छी खासी जैसे आपको नॉर्मल होटल्स में नींद आती है वैसे ही आ सकती है। सुबह जब आप उठेंगे तो आपको Igloo के अंदर ऐसा फील होगा कि मान लो आप किसी मार्बल के अंदर जो है वो बैठे हुए हैं और इतना अच्छा लाइटिंग वहाँ पर आपको फील होगा, लुक एंड फील कि वो आपको देखते ही बनेगा। इसके बाद आपको इस पैकेज में इंक्लूडेड है बॉनफायर और म्यूज़िक, यह आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसके बाद मील जो फ्रेश कुक्ड होता है कैंप साइट पर ही, हॉट ड्रिंक्स आपको दी जाती हैं, कॉफ़ी ये सब आपको दी जाती हैं। एक्टिविटीज़ आपकी स्कीइंग है, ट्यूब साइड है, Igloo मेकिंग है, slide ride under expert guidance ये आपको प्रोवाइड की जाती हैं। और कॉम्प्लीमेंट्री पिक एंड ड्रॉप होता है Manali बस स्टैंड से। उसके बाद आपका टू आवर्स का फ्रेशनिंग अप होता है होटल में, और जो आप रिटर्न करते हैं कैंप साइट से तो भी आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती हैं।
अब पैकेज बी का आपको बताते हैं क्या क्या इंक्लूजन है। वन नाइट एकोमोडेशन है Igloo के अंदर डबल शेयरिंग बेसिस पे। वार्म फेदर स्लीपिंग बैग होते हैं, वहाँ पर एक्स्ट्रा फ्लीस होती है, थिक फॉर्म मैट्रेस होती है, हॉट वाटर बॉटल्स होती हैं, ये सब चीज़ें होती हैं। All meals freshly cooked at igloo camp site and hot drinks, ये आपको पैकेज बी में मिलती है। एक्सक्लूजन में क्या क्या है जो आपको नहीं मिलता है वो आपको बताता हूँ। Expense of personal nature such as tips, laundry, beverage etcetera आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। Other expensive which are specially not mentioned in inclusion. Transport charges from hotel to igloo camp site and back applies पैंतीस सौ रुपये फोर इंटू फोर कैब के आपसे लिए जाएंगे, which would be shared between the co passenger on that that trip. जो अगर आप मान लिया आप दो लोग हैं और दो लोग आपके साथ और जा रहे हैं तो चार लोग हो गए, तो उसमें आप शेयर कर सकते हैं। टोटल आपका थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का चार्ज लगता है। तो चार लोग हो गए तो क्या कहना अगर आप लेके जा रहे हैं। पॉइंट टू the concern आपको क्या क्या चीज़ें नोट करनी है वो आपको मैं डिटेल आपको दे जा रहा हूँ। यहाँ पे चीज़ें नोट करने वाली हैं। Igloo and snow related activity are subject to timely and sufficient snow as well as favourable weather condition. Safety is our prime concern. Igloo आपको तभी प्रोवाइड किया जाता है जब वहाँ पे वेदर कंडीशन फेवरेबल होती है, Igloo बन पाता है तभी आपको प्रोवाइड किया जाता है। सेकंड ये है द लोग the igloo camp is located करीब दस हज़ार फीट पर एमएसएल हमटा सिथान विलेज में ये लोकेटेड है, जो 10 किलोमीटर अप हिल है फ्रॉम बेस कैंप से, होटल किलिंगा से इनसे, और 4 किलोमीटर है फ्रॉम मॉल रोड Manali से। यानी कि होटल किलिंगा इन जो 4 किलोमीटर मॉल रोड पे स्थित है उससे लगभग 10 किलोमीटर और ये आगे पड़ता है, जो 10,000 फीट की ऊंचाई पर है। There could be rare occasion when the road to and from igloo camp remain temporarily blocked. बहुत कम चांसेस होते हैं कि टू और फ्रॉम Igloo Camp तक रोड ब्लॉक हो जाए ड्यू टू हैवी स्नोफॉल और even otherwise beyond human control, जो ह्यूमन के कंट्रोल में नहीं होता। In such circumstances please be prepared to descend on foot. उसके बाद आप तैयार हो जाइए अपने पैरों पे खुद चलने के लिए, जो लगभग दो से तीन घंटे का नॉर्मली बेस कैंप तक का रास्ता होता है आपको ले जाया जाएगा। बट ये बहुत कम होने के चांसेस होते हैं। We suggest to keep a day और टू स्पेयर इन हैंड। हम सजेस्ट करते हैं कि एक से दो दिन आप स्पेयर अपने पास रखिए by scheduling to avoid disappointment due to situation aforementioned. एक सौ दो दिन का आप एक्स्ट्रा टाइम लेकर जाइए, कई बार कंडीशंस ऐसी होती हैं कि प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, इसलिए एक से दो दो दिन का आप टाइम लेकर के चलिए। ये आपको मैं कैंप साइट के कुछ व्यूज दिखा रहा हूँ। पूरा स्नोफॉल से कैप्ड है ये माउंटेन और आप देख रहे हैं सामने लोग एंजॉय कर रहे हैं एक्टिविटीज़ को। इसेंशियल्स क्या क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए वो मैं बताता हूँ। गम बूट्स, हाइकिंग बूट्स जिसे हम कहते हैं, Igloo Camp is about 200 metre है अवे फ्रॉम the road से। We suggest quality boots आपके पास होने चाहिए, गुड ग्रिप होनी चाहिए, keep you feet firmed up and warm in the snow, जो स्नो में गर्म रहे और अच्छी तरह से ग्रिप बनाए। वुलन जैकेट्स आपके पास होनी चाहिए, स्वेटर होना चाहिए, कैप होनी चाहिए, सॉक्स होना चाहिए, हैंड ग्लव्स होने चाहिए।
और साथ में आपको एक्स्ट्रा पेयर भी कैरी करने हैं, thermal innerwear to keep you cosy and comfortable, sunglasses to help prevent direct exposure to the sun UV rays, sunglasses पहनिए जो रिफ्लेक्टिव होने चाहिए, आइज में आपकी धूप डायरेक्टली ना पड़े। उसके बाद टॉयलेटरीज और मेडिसिन आपके साथ में होनी चाहिए जिसे आप कैरी करें। And above all spirit of adventure. और ये आपको एक मैं सिंपल परफेक्ट पिक्चर दिखा रहा हूँ कैंप साइट की, ये आपके सामने है, आप देख लीजिए। लगभग कमर तक ये बर्फ़ जमी हुई है। रिफंड पॉलिसी आप देख लीजिए, रिफंड पॉलिसी यहाँ पर आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। रिफंड पॉलिसी अगर आप रिफंड लेना चाहें तो किस किस तरह से आपको रिफंड होगा, यहाँ पर आप पॉज करके आप पढ़ सकते हैं स्क्रीन को। आगे चलते हैं, देखते हैं। ये देखिए कुछ फोटोग्राफ्स मैं आपको दिखा रहा हूँ कैंप की। ये Igloo है, Igloo के ऊपर बैठ करके खिंचवाई गई है फोटोग्राफ। बताता हूँ आपको, कम से कम दस लोग भी अगर आप इस Igloo के ऊपर बैठ जाएं तो Igloo पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बहुत ही हैवी होता है और बहुत ही सेफ होता है Igloo. कॉन्टैक्ट अस, कॉन्टैक्ट करें, ये यहाँ पर ये आपको दिया गया है, बैंक है State Bank of India Manali, branch है Manali, अकाउंट नेम है Keylinga Himalayan adventure, current account number है three six double four one four three six seven two one, I F S C code है S B I N triple zero two four one six. Note दिया गया है, guest are requested to make the full payment at our base camp पर फुल पेमेंट करके होटल किलिंगा इन पर पेमेंट करके आप चलिए and obtain receipt prior to moving to igloo camp. Igloo camp पर पहुंचने से पहले आप रिसिप्ट लेकर के जाइए। और अगर अधिक जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो पूरी डिटेल मैं आपको देने जा रहा हूं। Kindly email, email us at info dot kilinga at the rate gmail dot com with full detail after making the payment of booking amount. आप ये भेज सकते हैं। विजिट करिए किलिंगा डॉट कॉम, इनकी वेबसाइट है। होटल डिटेल्स आपको जाकर के मिल सकती है W W W Keylinga dash in dot com पर। मोबाइल नंबर है nine four five triple nine six triple nine, इन नंबर पे। इसके बाद दूसरा नंबर है nine eight one six four seven triple two seven, इन नंबर पे कॉल करके आप बुकिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। एड्रेस है hotel Kilinga inn, post office Prini, tehsil Manali district, Kullu Himachal Pradesh one seven five one four three. Facebook आपके सामने आ रहा है Manali igloo, Instagram Manali underscore igloo underscore stay, YouTube भी है इनका पेज, तो इस पेज पर जाकर के आप सारी वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज के वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा। ये होटल किलिंगा की आपके सामने एक पिक्चर है, एक इमेज है, ये भी आप लुक एंड फील लीजिए। इसके साथ साथ और भी जुड़े हुए कोई भी सवाल रह जाते हैं इस वीडियो से तो आप YTBHARAT पर comment करके पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूँ, क्यों घूमते हो पूरी दुनिया में यार, इंडिया को भी घूम करके देखो एक बार। मिलते हैं YTBHARAT के इसी तरह से बहुत ही इंटरेस्टिंग और एडवेंचरस वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री।